नमस्कार दोस्तों, मैं आकाश, आपका स्वागत है Deekshaa Study Centre YouTube channel पर। देखो, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 2019 की फाइनल expected कट ऑफ क्या हो सकती है, ठीक है। फाइनल कट ऑफ की बात कर लेंगे हम लोग, क्योंकि हम लोग जानते हैं डिस्क्रिप्टिव एग्जाम भी हो चुका है हम लोग का, और हाँ, वो जो क्वालिफाइंग है, ठीक है, तो डिस्क्रिप्टिव जो है वो क्वालिफाइंग है, तो मतलब उसकी मार्क्स कोई नहीं ऐड होने वाली है। तो जो आपने लास्ट पेपर दिया था, पेपर वन जो था, उसी के बेसिस में जो है आपकी सिलेक्शन होनी बात है, ठीक है। तो चलो कुछ बातें बोल लेते हैं। पहले जो है वो कितने कैंडिडेट्स जो है एग्ज़ाम दिया था, तो पहले समझ लो थर्टी एट लैक्स से भी ज़्यादा तुम्हारा अप्लाई किया था, ठीक है। उसके बाद नाइनटीन पॉइंट वन एट कुछ लैक्स ने जाके अपियर किया था एग्ज़ाम। अब देखो ये एग्ज़ाम जो टायर वन हुआ था वो अगस्त से स्टार्ट, दो तारीख से स्टार्ट होकर बाईस तारीख तक चला था, और तुम्हारा जो रिज़ल्ट आया था फिफ्थ नवंबर को। अब ये रिज़ल्ट में हम लोग पहले देख लेते हैं, देखो कुछ समझ लेते हैं। तुम्हारा जो आ, सबसे हाईएस्ट जो गया था कट ऑफ, ठीक है, सबसे हाईएस्ट जो गया था वो तुम्हारा नाइन्टी गया था, और किसका था वो? वो पंजाब का था, ठीक है। पंजाब का क्यों था वो भी मैं बता देता हूँ। पंजाब का नाइन्टी जाने का कारण था सिर्फ और सिर्फ बाईस वैकेंसीज है जो अठारह से पच्चीस तक एज में है, ठीक है, और अठारह से सत्ताईस तक कोई भी वैकेंसी नहीं है, ज़ीरो है। ये जो लेटेस्ट आया है ना अभी, उसमें भी ज़ीरो है लेटेस्ट। तो सोच रहे हो बाईस जो है उसमें नाइन्टी कट ऑफ गया है, ठीक है, मैं जनरल की बात करता हूँ, ठीक है, नाइन्टी कट ऑफ गया है। और सबसे लोएस्ट की बात करें तो वो तुम्हारा गया है दैट is sixty seven point eight eight. कितना गया है? Sixty seven point eight eight. कहाँ में गया है? वो गया है महाराष्ट्र के लिए, महाराष्ट्र के लिए, ठीक है, सिक्सटी सेवन पॉइंट एट एट। और दिल्ली का अगर हम लोग बात करें तो उसमें सेवेंटी फाइव गया है दिल्ली का, सेवेंटी फाइव गया है दिल्ली के लिए, ओके। अब देखो ये तो है, चलो समझ लिए हम लोग क्यों किसमें, मतलब जहाँ पे वैकेंसीज ज़्यादा है वहाँ पे आपकी कट ऑफ कम। देखो सेवेंटी फाइव दिल्ली का है, सेवेंटी फाइव दिल्ली का है, लेकिन दिल्ली का अगर हम लोग बात करें तो दिल्ली का अराउंड थ्री वन सेवन नाइन वैकेंसीज है, थ्री वन सेवन नाइन, ठीक है, थ्री वन सेवन मतलब वैकेंसी है। तो कट ऑफ जो सेवेंटी फाइव गया है तो उससे हम लोग समझ ही रहे हैं थोड़ा तो ज़्यादा हो, होगा ही होगा वहाँ से, ठीक है, वहाँ पे तो थोड़ा ज़्यादा होगा दिल्ली के लिए। तो सेफ और expected हम लोग देख लेते हैं। अच्छा, लास्ट टाइम जो डिस्क्रिप्टिव का क्वालिफाइंग मार्क्स था वो भी आप देख लो, वो था आपका जनरल का थर्टी फाइव परसेंट और बाकी के लिए थर्टी थ्री परसेंट, मतलब इतना है तो आपका ठीक है, ठीक है। और ufm का भी डर है क्योंकि अगर ufm ना लगे तो चलो ठीक है, ufm से अगर आप बच गए तो डेफिनेटली मार्क्स आपको मिल जाएगा, ओके। अब इस बार जो आपका वैकेंसी डिक्लेयर हुआ है वो अगर हम लोग बात कर ले, टोटल वैकेंसी है नाइन ज़ीरो वन एट, ठीक है। लास्ट टाइम कितना था? लास्ट टाइम जो फाइनल रिजल्ट निकला था वो वन ज़ीरो सिक्स सेवन फोर है। अभी देखो वैकेंसी अभी भी बढ़ सकता है, फाइनल नहीं है, कुछ भी मान सकते हैं, मतलब और मेरा expected है देखो वैकेंसीज जो है नौ हज़ार पाँच सौ तक जा सकती है वैकेंसीज, ठीक है।
तो इसमें देखो ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे तो कंपटीशन बोलो जो भी लेवल है तो कुछ ना कुछ उतना ही, उससे ज़्यादा भी नहीं जाना है। तो इसका कितना हो सकता है? अच्छा, महाराष्ट्र में जो सबसे कम गया उसमें वैकेंसीज कितना है, 1468 वैकेंसीज है, जिसमें 1347 है तुम्हारा 18 से 25 और 121 है तुम्हारा जो है तुम्हारा 18 से 27, ठीक है। अब देखो हम लोग बात करते हैं फाइनल कट ऑफ की क्या हो सकती है basis of this analysis and all those. तो जितना मुझे लग रहा है जनरल का जो वैकेंसीज होगा, जनरल का होगा जो, ठीक है, वो थोड़ा सा हायर एंड में रहेगा मुझे जो लग रहा है, क्योंकि आप देख सकते हो 75 जो है वो पंजाब में गया है, ठीक है। आप पंजाब में 75 और पंज, अच्छा 90 गया है पंजाब में, दिल्ली में 75। देखो आप आ, कुछ कुछ स्टेट में तो बहुत हाई कट ऑफ जाएगा, वो मैं नहीं बता रहा हूँ। ऑन एन एवरेज आपके पास कितने मार्क्स होने से अगर आपने सभी, सभी जोन जो है अप्लाई किया है उस मार्क्स को मैं बता रहा हूँ, ठीक है। ये नहीं बता रहा हूँ जो पंजाब में, देखो पंजाब में अगर 90 गया है तो ऑब्वियसली उसका फाइनल कट ऑफ होते होते 93 तो, तो चला ही जाएगा या 95 भी जा सकता है जनरल का, ठीक है। तो क्योंकि वैकेंसीज एकदम कम है, पंजाब का 22 वैकेंसीज है, तो 22 में भी मान लो मैक्सिमम 10 वैकेंसी जो है जनरल का होगा, तो अगर 90 कट ऑफ गया तो वहाँ पे 95 जा सकता है, ठीक है। तो वहाँ मैं नहीं बता रहा हूँ, मैं अगर बोल रहा हूँ अगर आपने सभी जोन भरा है तो सभी जोन भरा है तो आपका कितना कट ऑफ हो सकता है, मतलब नौकरी आपको मिल जाएगा कोई ना कोई जोन में। तो जनरल का जितना जा सकता है मुझे लग रहा है 73 से 78 जाएगा, ठीक है, ये आप मान लो। E W C economically backward section जो है वो उसका आपको 70 से 75 तक जाएगा। ओ बी सी का जो है वो आपका 69 से 73 तक जाने के चांसेस हैं, ठीक है, expected है ये सब। और देखो ये expected है, फाइनल नहीं है, ठीक है, क्योंकि हम लोग एनालिसिस करके जो भी एनालिसिस और जो एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ। लास्ट टाइम भी जो आ, मैंने बताया था वो एकदम सटीक आया था। तो एस सी का भी जो आपका 63 से 68 तक जाना है और एस टी का जो है आपका 56 से 61, ठीक है। तो गाइज़ अगर आपकी इसमें मार्क्स आती है तो चलो ठीक है, आप थोड़ा सा रिलैक्स रह सकते हो, लेकिन जिन बच्चों का नहीं है तो उनका भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आप वेट कर जाओ फाइनल तक, एग्जाम तो हो चुका है, डिप्रेस्ड होने की बात नहीं है, डीमोटिवेट होने की, ये वीडियो देखो डीमोटिवेट या किसी को अच्छा लगने वाले वो उसके लिए नहीं बना रहा हूँ, ये सिर्फ एक आइडिया देने के लिए आपको बता रहा हूँ। तो डेफिनेटली अगर आप इसमें आते हो तो चलो उसमें भी ठीक है, ये मत करो जिसमें आ, आ रहे हो तो पढ़ाई आपने छोड़ दिया वो भी नहीं है, आपको पढ़ना है। अगर इसमें आ भी रहा है तब भी पढ़ो, अगर इसमें इस मार्क्स में आपका बाहर है तब भी पढ़ाई करो, अगर बाहर है तो ज़्यादा पढ़ाई करो, और नहीं भी है तो पढ़ाई डेफिनेटली करो, छोड़ना नहीं है। जब तक आपका हाथ में अपॉइंटमेंट लेटर नहीं आता है, ये सीख लो, जो मैंने भी मैंने भी सीखा है लाइफ से, जब तक आपकी हाथ में अपॉइंटमेंट लेटर नहीं आता है, जब तक आप ज्वाइन नहीं करते हो, तब तक आप पढ़ाई मत छोड़ो। इवन ज्वाइन नहीं, जब तक आपका प्रोबेशन पीरियड नहीं कंप्लीट होता है तब तक पढ़ाई मत छोड़ो। मैंने भी किया था, बुक्स लेके घूमता रहता था, ठीक है। तो वो मत करो जब तक आपकी प्रोबेशन पीरियड नहीं ख़त्म होती है, ठीक है गाइस। तो चलो ये था एक आ, आ, सभी बहुत रिक्वेस्ट आने के बाद ये वीडियो मैंने बनाया है। तो अगर अच्छा लगे तो डेफिनेटली लाइक करना, शेयर करना। चैनल को फैमिली है, चैनल को ग्रो करना आपके हाथ में ही है। जितना आप शेयर करोगे, जितना लाइक करोगे, उतना मुझे अच्छा भी लगेगा और हम लोग चैनल जो है हम लोग फैमिली ग्रो भी होगा। तो thank you, thank you for watching, bye bye.